दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारतियता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगा हूं इसी गोमूत्र का और प्रयोग है मैंने बहुत लोगों को देखा है कि उनको इलर्जी होती है कई लोगों को कई कई चीज से लर्जी होती है किसी को धूल से लर्जी है तो किसी को परफ्यूम से लर्जी है किसी को सेंट से लर्जी है किसी को अगरबत्ती के धोएं से ALERŽी है, किसी को कांग्रस घास से ALERŽी है, किसी को किसी से ALERŽी है धुनिया में जितने ALERŽी वाले लोग हैं, इंकी सबसे अच्छी दवाहे गाज़ का मुट्र किसी भी ALERJी के आप मरीठ हैं आप वो मुत्र पी लिए चार महिने लगातार पी लिए उसके बाद आप इलर्जी टेस्ट कराईए आपकी इलर्जी ठीक कर दे किसी भी तरह के लिए और ये गुमुत्र किन की लिए काम आता है शरीर में त्वचा के जितने रोग आते हैं इचियोसिस है, खुजली हो गई, सोराइसिस है, एक्जीमा हो गया, फोरे, फुंसी ये सब तरह के त्वचा रोगों में सबसे अच्छी हों के दिये गुमुत्र कैसे करना? मालिश करना इसकी और मालिश करके थोड़ी देख के लिए सूर प्रकाश में बैठना और उसके मुत्र शरीक पर मालिश करना है, उनको कभी भी सावुन नहीं वा परना चाहिए, किसी दी तरह का सावुन मत लगए, तो सारे रोग आपके बहुत जिल्दी ठीक होते हैं, इसी गुमुत्र का और उप्योग आप कर सकते हैं बालों में, अगर बाल बहुत जड़ते हैं, गि और शेयर करें, और हां, हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें